The ultimate sports में आप सभी को अभिषेक सरकार का नमस्कार। तो आज की खबर है shikhar dhawan से रिलेटेड। shikhar dhawan को दिल्ली कैपिटल्स रिटेन नहीं कर रहा, ये न्यूज़ कंफर्म हो चुकी है। पर दोस्तों मेरे को समझ नहीं आया क्यों नहीं किया दिल्ली कैपिटल्स ने shikhar dhawan को रिटेन। shikhar dhawan ने लगातार तीन सीज़न में 500 से ज़्यादा रन बनाए हैं पर season. One of the most successful बल्लेबाज रहे हैं दिल्ली कैपिटल्स की। दिल्ली से ही आते हैं shikhar dhawan और shikhar dhawan एक कूल हेडेड काम बल्लेबाज है। उनके पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। इतनी एज के बावजूद भी shikhar dhawan बहुत ही फिट प्लेयर नज़र आते हैं। फिर भी दिल्ली कैपिटल्स ने फैसला किया कि वो shikhar dhawan को रिटेन नहीं करेंगे। shikhar dhawan ज़रूर दिल्ली कैपिटल्स के इस फैसले से नाखुश होंगे, पर अब मौका है shikhar dhawan के पास किसी नई टीम में जाने का। तो आज हम बात करेंगे वो कौन सी तीन टीमें हैं जो shikhar dhawan को अपने स्क्वाड में ले सकती है और किस टीम के कप्तान भी बन सकते हैं shikhar dhawan. तो ये वीडियो एंड तक देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सबसे पहली टीम है पंजाब किंग्स, क्योंकि पंजाब ने ये बोल दिया है कि वो अपने कप्तान केएल राहुल को भी रिटेन नहीं कर रहे हैं। केएल राहुल पंजाब किंग्स से अलग हो रहे हैं, तो पंजाब किंग के पास अभी इंडियन एक्सपीरियंस बैट्समैन की कमी होने वाली है और ये कमी पूरी कर सकते हैं shikhar dhawan. ऑक्शन में पंजाब किंग्स shikhar dhawan पे बोली लगा सकती है और shikhar dhawan पंजाब में जा सकते हैं। पंजाब में जाके वो पंजाब की जो हालात है वो सुधार सकते हैं, क्योंकि पंजाब ने कई कप्तान चेंज किए हैं, कई खिलाड़ी चेंज किए हैं, उनके हर एक मैच में टीम बदली हुई नज़र आ रही थी और बहुत ही इनकंसिस्टेंट टीम रही है पंजाब किंग्स। केएल राहुल की कप्तानी में हालांकि केएल राहुल ने बल्लेबाजी तो अच्छी की है, पर कप्तानी उनकी उतनी अच्छी नहीं रही है। पंजाब किंग्स उतनी सक्सेसफुल टीम नहीं रही है। तो पंजाब किंग्स ये चाहेगी कि shikhar dhawan उनकी टीम में आए, उनकी टीम के कप्तान बने और पंजाब किंग्स को एक स्टेबिलिटी दे, क्योंकि shikhar dhawan के पास भारतीय टीम की कप्तानी करने का भी एक्सपीरियंस है। बहुत ही कूल एंड काम प्लेयर है, टीम को अच्छे से हैंडल कर सकते हैं और एक शानदार बल्लेबाज तो है ही। दूसरी टीम जो कंसीडर कर सकती है shikhar dhawan को वो है लखनऊ की टीम। बिल्कुल नई नवेली लखनऊ की टीम एक नई टीम बिल्ड करने की कोशिश कर रही है और shikhar dhawan से बढ़िया खिलाड़ी उनके लिए कौन हो सकता है। एक कैप्टन मटेरियल भी है shikhar dhawan और एक शानदार ओपनर भी है। shikhar dhawan के इर्द गिर्द लखनऊ की टीम एक प्रॉपर टीम बना सकती है shikhar dhawan के लीडरशिप में। और दोस्तों लखनऊ की टीम भी नॉर्थ इंडिया की टीम है, shikhar dhawan भी नॉर्थ इंडिया से आते हैं, तो उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी वहाँ पे बढ़ सकती है, जिससे कि लखनऊ की टीम को फ़ायदा भी होगा और shikhar dhawan का एक एक्सपीरियंस भी मिलेगा उनको।
तीसरी टीम जो कि shikhar dhawan को कंसीडर कर सकती है वो है सनराइजर्स हैदराबाद, क्योंकि दिल्ली कैपिटल से पहले shikhar dhawan सनराइजर्स हैदराबाद के लिए ही खेला करते थे और सनराइजर्स हैदराबाद में shikhar dhawan ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस किया। 2019 में एसआरएच ने shikhar dhawan को छोड़ दिया और इसका इम्पैक्ट उनको दिखा भी, क्योंकि उसके बाद से एसआरएच का परफॉर्मेंस लगातार गिरता ही गया है और इस साल तो 14 में से खाली 3 मैच जीत पाई है सनराइजर्स हैदराबाद। एसआरएच की ओपनिंग जोड़ी बहुत ही ख़राब रही है, टीम को कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस, कंसिस्टेंट विन नहीं दिला पाई है। तो वो चाहेंगे कि shikhar dhawan फिर से एसआरएच में आए और एसआरएच की स्थिति को मजबूत करे, उनके ओपनिंग को मजबूत करे और एसआरएच को एक बार फिर से आईपीएल के शिखर तक लेके आए, आईपीएल फिर से जितवाए shikhar dhawan. तो दोस्तों ये थी तीन टीमें जो कि shikhar dhawan को इस बिड में कंसीडर कर सकती है। आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक प्रोफाइल को भी आप फॉलो कर सकते हैं रेगुलर अपडेट्स के लिए। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद।